गुड मॉर्निंग, राधे राधे दोस्तों, सुप्रभात। आप सभी कैसे हो? उम्मीद करती हूँ आप सभी अच्छे होंगे, खुश होंगे, मज़े में होंगे। तो आप सभी का न्यू ब्लॉग पुष्पा लाइव में स्वागत है दोस्तों। तो मैं हूँ झारखंड से और दोस्तों मॉर्निंग के साढ़े पाँच बज रहे हैं और साढ़े पाँच नहीं दोस्तों पाँच बज रहे थे और पूरे मौसम में ना कुहासा छाया हुआ है। और मैं आज से अपने योग जो है ना हमारा जो एक्सरसाइज होता है ना वो स्टार्ट कर दी हूँ। तो मैं ये सब ऑन कैमरे में ये सब मुझे दिखाना पसंद नहीं है क्योंकि मुझे अच्छा नहीं लगता है। तो बस आज मैंने ऑन कैमरे में ये सब दिखाई दिया है। और बस ये होती है ना बेली फैट के लिए काफ़ी एक्सरसाइज, ये काफ़ी अच्छा होता है। लेकिन मैं फर्स्ट ज़्यादा नहीं कर रही थी ना, ज़्यादा दिन नहीं हुआ इसलिए मैं अच्छा से नहीं कर पाती हूँ। ज़्यादातर मैं आसन आप सभी को शेयर करती हूँ, वही मुझे थोड़ा सा आराम भी लगता है और उसे ईजी भी लगता है। ये सब मैं ये सब मुझे दिखाने में भी ख़राब लगता है। तो आज मैंने आप सभी से शेयर कर ही दिया है। और आज के ज़माने में इन चीज़ों को करना, अपने जीवन में उतारना, अपने जीवन शैली में इन चीज़ों को करना काफ़ी लाभदायक भी होता है, जो हमारे शरीर को बढ़ती उम्र और बढ़ती जनरेशन जैसे चल रही है ना दोस्तों आजकल की बीमारियाँ, तो इसमें ना हमें थोड़ा सा पल अपने लिए निकालना चाहिए। एक्सरसाइज हमारी रूटीन में ज़रूर लानी चाहिए, चाहे जो भी हो, मॉर्निंग वॉक हो, चाहे एक्सरसाइज हो, जो भी करना है एक ज़रूर से अपने लिए टाइम निकालनी चाहिए। तो दोस्तों मैं आ गई थी और यहाँ पे आ गई हूँ किचन में और किचन आते ही अपनी ब्रेकफास्ट रेडी कर रही हूँ, यानी बेटी के लिए लंच बॉक्स रेडी कर रही हूँ। तो वो तैयार हो गई है और मैंने यहाँ पे चना दाल और आलू की सब्ज़ी बनाई है सिंपल तरीके से। और यहाँ पे मैं बना रही हूँ सत्तू भर के मैदे की पूड़ियाँ, कचौड़ियाँ। बेटी को आज अलग चाहिए था इसलिए मैं कचौड़ियाँ बना रही हूँ। आज बेटे अंकित का ना गैप है तो एक दिन लोग की गैपिंग चल के एग्ज़ाम हो रहा है, तो एक दिन उसकी छुट्टी रहती है, एक दिन उसकी छुट्टी रहती है। तो आज उसके लिए मैं लंच बॉक्स रेडी कर रही हूँ और कचौड़ी और मैं चने आलू की सब्ज़ी बनाई हूँ सिंपल तरीके से, तो जो काफ़ी अच्छा लगता है। कचौड़ी के साथ चने आलू की सब्ज़ी ना अच्छी लगती है। मैंने आज काले चने का नहीं बनाया है, आज मैंने चना दाल का सब्ज़ी बनाई है और ये रेडी हो चुकी है। इसको लंच बॉक्स में दे दे रही हूँ। और दोस्तों यहाँ पे मैं लंच बॉक्स रेडी कर दे रही हूँ क्योंकि उसको बाल बनाना है, तो यहाँ पे मैं बाद में बनाऊँगी। बस बेटी के निकलने के बाद यहाँ पे मैं अजवाइन पानी उबाल रही हूँ अपने लिए। इसे एक कप बनानी है और ये मुझे पीना है दोस्तों, कभी-कभी पीती हूँ। और मिल रही हूँ शाम के समय, क्योंकि शाम के समय आज हम लोग रेडी सेडी में मिल रहे हैं और बच्चों लोग के साथ मैं भी रेडी हो रही हूँ क्योंकि आज इनके पापा कहीं लेके जा रहे हैं, क्योंकि उनकी है छुट्टी। तो मुझे आज लगता है नाइट का खाना नहीं बनाना पड़ेगा, इसलिए मेरी भी थोड़ी सी आज आराम मिलेगी क्योंकि आज वो मूड किया उनको घुमाने के लिए। तो चलिए हस्बैंड जी कभी-कभी ऐसे घुमाने ले जाए तो किसको अच्छा नहीं करता है घूमने का, तो मुझे भी घूमने का अच्छा लगता है।
गुड इवनिंग दोस्तों, तो मैं मिल रही हूँ शाम को और रेडी सेडी में।
तो यहाँ पे आकृति भी रेडी हो गई है और ये लोग हो रहे हैं रेडी। तो दोस्तों गणेश चतुर्थी का मूर्ति दर्शन करने जाना। तो दोस्तों आईने के लिए हो रही है झगड़ा, ये बैठा है वेट कर रहा है, नंबर लगा है। तो दोस्तों यहाँ पे यहाँ पे नहीं, थोड़े से दूर में है, आधा घंटा का रास्ता है। तो वहाँ पे गणेश जी का भाव पंडाल भी बनता है और मेला भी लगता है। तो दोस्तों बस आज थी इनकी छुट्टी, तो ये लेके जा रहे हैं बच्चों लोगों को और मुझे भी। तो फर्स्ट टाइम जा रही हूँ तो दर्शन ज़रूर कराऊंगी आप सभी को और मेरे वीडियो में बने।
और ये मेला ना हर प्रत्येक साल लगती है झारखंड के डिगवाडीह सिंदरी में, जो काफ़ी अच्छा भाव पंडाल बनता है। ये अंदर का दृश्य है, यहाँ पे गणेश जी का मूर्ति है और ऊपर में माता पार्वती और गणेश कार्तिक के जो होते हैं ना, जो गणेश जी ने परिक्रमा किया था ना शिव जी के, वही सीन दिया गया है। और देखिए बाहर का लुक कितना प्यारा है। बाहर में भाव पंडाल बनाया था, यही पंडाल का दृश्य है जो ना कैलाश का सीन दिया गया है। तो ये कैलाश पर्वत है और ऊपर में शिव जी विराजमान हैं, बैठे हैं, देख सकते हो। और नीचे में शिवलिंग है, नंदी है। तो दोस्तों काफ़ी अच्छा ये पंडाल बनाया गया था और ये पंडाल आप सभी चकित हो जाओगे किस चीज़ का बना है। ये कॉटन का पूरे पूरे में कॉटन दिया गया है और कॉटन का ही ये पर्वत बनाया गया है, सिर्फ रुई का। तो काफ़ी अच्छा लग रहा था। अट्रैक्टिव करते हैं इन चीज़ों को, क्योंकि कोई भी होती है ना, कोई भी ऐसी चीज़ों से बनता है ना, तो ऐसे पंडाल अच्छा लगता है देखने में। तो बस पंडाल काफ़ी अच्छा बना था और ये हमारे घर से ना काफ़ी दूर पे भी है, तो हम लोग जल्दी ही आ गए थे, भीड़ काफ़ी कम थी। तो बस जैसे जैसे रात हो रही थी ना वैसे वैसे भीड़ बढ़ रही थी। तो यहाँ पे देख सकते हो काफ़ी अच्छे मेले आए थे, काफ़ी सारी चीज़ें सामान बच्चों के थे और ज्वेलरियाँ भी थी। तो बस यहाँ पे मैं बेटी बेटी के लिए कुछ बेटी अपने लिए पसंद कर रही थी दोस्तों, मुझे मेरा पसंद से उसको नहीं लेना था। तो उसको ना एक मैंने ब्रेसलेट खरीद दिया था और एक मैं अपनी भतीजी के लिए ना हेयर बैंड ले रही थी जो बेल्टी वाली, वो पसंद की थी। तो यहाँ पे यही सब मैं देख रही थी। अपनी मम्मी के लिए पर्स देख रही थी, क्योंकि मेरी मम्मी को पर्स नहीं लेके जाती है तो मैंने नहीं लिया, ना मेरी सासू माँ लेती है पर्स का यूज़ करती है, तो मैंने नहीं ख़रीदा है। और यहाँ पे ये देखिए बच्चों लोगों के मनोरंजन के काफ़ी चीज़ें आए थे, ड्रैगन, तारा मासा, नाव वाले, ब्रेक डांस, तो काफ़ी चीज़ें थे। तो मुझे ये सब पसंद नहीं है और इसे ये सब में चढ़ना मुझे फालतू का वेस्ट लगता है पैसे का। तो यहाँ पे बेटे को, बच्चों लोग को मैंने कह दिया था जिसमें चढ़ना है चढ़ो, क्योंकि बेटे को तो मेले में उसके कोई सामान ऐसी नहीं मिलती है। तो मैंने कहा कि जिसमें चढ़ना है चढ़ो। तो उसने तैयार हो गया था, वो तारा माचा में चढ़ना चाह रहा था और बेटी ने कुछ कुछ सामान भी खरीदी थी। तो बेटी को ना वो किसी में चढ़ना नहीं चाह रही थी और देख सकते हो भीड़ काफ़ी बढ़ गई है। जैसे जैसे नाइट हो रही थी ना तैसे तैसे लोकल लोग आ रहे थे। तो यहाँ पे सिटी वाला जो राजकोट का चीज़ आती है ना गोल्डन वाली, यहाँ पे बेटे को कड़ा पसंद आ गया था। तो ये कड़ा जो वो पहन के देख रहा था तो वो कड़ा ना इतना भारी था, इतना भारी था, तो इनके पापा ने साफ मना कर दिया था कि मत लो, क्योंकि किसी को अनजाने में चोट लग जाएगी। और उनको वो बोले कि ये लोफर जैसा ये कड़ा वड़ा मत पहनो। तो बस अपने पापा का बात माना, वो नहीं लिया। तो हम लोगों ने ये इसकी मुलाई भी हो गई थी, ये हंड्रेड रुपया में दे रहा था, तो नहीं खरीदा। बेटा बोला कि मम्मी नहीं लूँगा, तो वो नहीं लिया। तो मैंने कहा कि इसमें चढ़ना है तो इसको अच्छा लगता है, तो मैंने कहा कि चढ़ लो। तो देख रहे हो अभी ना एक ज़्यादा इसमें भीड़ नहीं थी, एक जो अंदर साइड में थी ना वो काफ़ी भीड़ था, तो बस उसमें नहीं चढ़ा था और इसने उसमें चढ़ने के लिए ये तैयार था। तो यहाँ पे इसको चढ़ना है, ये जब रुकेगी तभी बेटा चढ़ेगा। और वो बोल रहा था कि मम्मी अकेले मैं नहीं चढ़ूँगा, किसी को बोल दीजिएगा। तो ऐसा कोई मुझे मिला भी नहीं था, मैं टिकट कटवा दी हूँ और मुझे नहीं चढ़ना है ना इनके पापा को, मुझे ये सब अच्छा नहीं लगता है। तो यहाँ पे ना हम लोग टेटू देख रहे थे, क्योंकि टेटू वाले भी थे, तो यहाँ पे एक लेडी टेटू बना रही थी, तो मैं वही देख रही थी कि टेटू बनाने के टाइम किसी को आंसू तो नहीं आता है ना, क्योंकि सुनते हैं कि लगता भी है। तो बस यहाँ पे बेटा चढ़ गया था और मैंने ना स्टाफ को बोल दिया था कि इनको अकेले मत बैठाना, क्योंकि वो अकेले बैठने के लिए तैयार नहीं था। तो उसके साथ स्टाफ बैठा है और मैं वही ढूंढ रही थी कि बेटा कहाँ बैठा है, अंकित छिपा हुआ था, स्टाफ ना उसको घेर के बैठा था। तो बस मैं वही डर था कि बच्चा कहीं मेरा डर तो नहीं रहा है ना। एक माँ का एक होता है ना, बच्चों को तो भी मना नहीं कर सकते हैं और डर भी लगता है। तो बस स्टाफ बैठा था ना, तो एक डर चली गई थी। तो इन चीज़ों में हम मुझे चढ़ना पसंद नहीं है और अच्छा भी मुझे नहीं लगता है इन चीज़ों से। तो बस उसका ख्वाहिश था चढ़ने का, वो चढ़ता है, अपने फ्रेंड के साथ आता है। तो, तो मैं यहाँ पे नीचे उनको देख रही थी और यहाँ पे बेटी को बोल रही थी कि तुमको जो चढ़ना है वो चढ़ो, तो उसने मना कर दिया। पता नहीं उसको मन नहीं कर रहा था, उसको एक फ्रेंड चाहिए चढ़ने के लिए। लोकल में आती है ना तो वो चढ़ता है, चढ़ती है, यहाँ पे उसको नहीं चढ़ना था। तो यहाँ पे बेटा यहाँ पे देख सकते हो चढ़ चुका है और मैं दिखा भी नहीं पा रही क्योंकि मुझे खुद नज़र नहीं आ रहा था वो। तो बस बच्चों को एंजॉय के लिए ये सब देना ही पड़ता है, उन्हें ना भी नहीं कर सकते हैं। तो बड़ा हो गया है, उसे मेले का चीज़ तो नहीं चाहिए, ये सब उनको उन बच्चों लोग को ज़्यादा पसंद आता है। तो यहाँ पे मैं ये देख रही थी। तो दोस्तों ये देखिए वो चढ़ गया था और ये देखिए वो उतर रहा है। तो इसमें काफ़ी कम लोग थे इसमें। तो दोस्तों वीडियो आप सभी को थोड़ी बहुत पसंद आती है ना तो लाइक कीजिएगा, जो नहीं जुड़ रहे हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल बटन प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरी आने वाली वीडियो आप तक पहुंचे। तो दोस्तों यहाँ पे ये देखिए इंजॉय तो हो गया है और यहाँ पे आप सभी को मैं सारी चीज़ों को दिखा रही हूँ। काफ़ी बड़े फील्ड थी और काफ़ी कुछ आया था इस मेले में। तो मैं फर्स्ट टाइम आई हूँ जो आप सबके साथ आई हूँ। तो दोस्तों मैं अब मेले से निकलूँगी क्योंकि हमारा घर काफ़ी दूर पे है तो जाना है और नाइट का समय है, ज़्यादा लेट नहीं करूँगी तो इसलिए हम लोग मेले से अब निकल रहे हैं। और हमारी कुकर की सीटी मार रही है दोस्तों, इग्नोर कीजिएगा इस सीटी को। तो बस देखिए मैं निकल रही हूँ और ना निकलते समय हमें ये झाल मुड़ी मिली थी, तो ये झाल मुड़ी अच्छा लगता है, चलते फिरते खाओ। बच्चों लोग को पॉपकॉर्न दिया था और हम लोगों ने गर्मा गर्म जलेबी भी खाई थी। गर्मा गर्म जलेबी भी काफ़ी अच्छी लगती है। और यहाँ पे देखिए झाल मुड़ी वाले भैया से झाल मुड़ी बना रहे थे, लेकिन ये खाने में काफ़ी ख़राब लग रही थी, काफ़ी अच्छा जो मुरमुरे हैं ना काफ़ी दे दिया था। तो दोस्तों मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, thanks for watching.